सुविचार बाय अग्रहरी नाग्राजी वेवार के बिना मानव का कारिक्रम सिद्ध नहीं होता है जो घटनाय सोयम के लिए वेदना का कारण है वही दुसरों के लिए भी वेदना का कारण है ये स्विकार करना ही समवेदना है सत्ता में अनुभव करने के लिए सब के पास समान आउसर है मानव सुख धर्मी है, मानव का धर्म सुखी होना है वेवार मानव जीवन का अविभाज अंग है या मानव वेवार विहिन नहीं है मानव मुल्यों में जीता है, मुल्य विहिन मानव नहीं है वेक्ति का वेक्ति मत्व नय प्रदाई शम्ता से प्रद्रशित होता है प्रत्यक मानव प्रकृति का अभिन अंग है प्रत्यक मानव का लक्ष विहिन कारेक्रम नहीं है केवल उत्पादन ही मानव जीवन के लिए सर्वस्व नहीं है जीने देना ही जीना है जीने दो और जीओ प्रत्यक मानव भय मुक्ती के लिए प्रयासरत है समझना ही देखना है देखना ही समझना है मानव में शरीर की आवशक्ता निशित वसीमित है शरीर की आवशक्ता पुर्ती के लिए साधन भी परियाप्त है मानव में वर्ग विहिंता जन्म से होता है जिसके पास जो होता है वह उसे बाढ़ता है विनिमे मानव जीवन में अनिवारिय प्रक्रिया है हमारे सुखी वह दुखी होने का कारण हम स्वयम ही होते हैं मानव मानव के साथ सुखी होने के लिए ही विवहार करता है स्थान वह वस्तुओं का संपत्तिकरण अस्ताई है आरोप वह कल्पनाय अनेक होती है आधार विहिंता ही आरोप एवं कल्पनाय है आधार केवल प्रमान ही है मानो के दारा किया गया संग्रह एवं संपत्तिकरण स्वेम शरंशील है सबी सम्मंद पूर्णता के लिए अनुभंद है समझदार या जागरित मानो कर्म सोतंत्र होता है एवं फल सोतंत्र भी होता है प्रत्यक मानो गल्ती करने का अधिकार लेकर एवं सही करने का आउसर लेकर जरमता है जागरिती की यात्रा में कदम रखते ही सब पाप, ताप, शाप, शांत हो जाते हैं भ्रमित या नासमज मानों कर्म सोतंत्र होता है एवं फल्क परतंत्र होता है मानों में विनिमय सामाईख है, मानों में वस्तु एवं सेवा का नियोजन सामाईख है मानव में संपूर्ण उपुभोक सामाईक है मानव में शुदा पिपासा सामाईक है मानव में अखंडता के लिए मानवियता ही एक मात्र शरण है बाध्यताएं जब कटाक्ष स्तिती में आती है तब आचरण में प्रकट होती है मानव जाती सही में एक है और गलती में अनेक है गुरु मुल्य में लगु मुल्य समाया हुआ है संपूर्ण मुल्य का केवल अनुभव ही है सुविचार मद्यस्तदर्शन सहस्तितुवाद अग्रहर नागराज जी अस्तित्व मुलक मानव केंद्र केंद्री चिंतन ग्यान धन्यवाद यह प्रस्तुती अग्रहरी नागराज जी के जन दिवस के उपलक्ष में उनके द्वरा प्रतिपादित सुविचार मानव जाती के लिए कल्यानकारी हो इसलिए है धन्यवाद